नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी कहानियों की दुनिया में। क्या आप तैयार हैं एक नई और रोमांचक कहानी सुनने के लिए? तो चलिए शुरू करते हैं। कहानी का शीर्षक, आइसक्रीम की एक प्लेट। एक दिन एक विद्वान अकेले अपनी आइसक्रीम खा रहा था। एक यात्री ने पूछा, आप यहां अकेले क्यों खाते हैं? विद्वान ने मुस्कुराते हुए कहा, यह आइसक्रीम मुझे सिखाती है कि कैसे चीजें समय के साथ बदलती हैं। शुरू में यह ठंडी और कठोर होती है, लेकिन जैसे जैसे पिघलती है वह मुलायम और मीठी हो जाती है। जीवन भी ऐसा ही है, हमारी कठिनाइयां भी समय के साथ समझदारी में बदल जाती हैं। यात्री ने समझा, आइसक्रीम जैसी साधारण चीजें भी गहरी बात सिखा सकती हैं अगर हम उन्हें ध्यान से देखें। जीवन को खूबसूरत बनने दें।